नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vidhilogy पर। हम देखने वाले हैं MPDLO का 2016 का पेपर। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जो पहला पार्ट है वो है कॉन्स्टिट्यूशन का, यानी कि भारत का संविधान। निम्न में से कौन मौलिक अधिकार नहीं है? ए शिक्षा का अधिकार, बी प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, सी वाक स्वतंत्र आदि विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण, डी सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना और हिंसा से दूर रहना। तो इसके अंदर जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना और हिंसा से दूर रहना। यह मौलिक अधिकार नहीं है क्योंकि यह फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी कि मौलिक कर्तव्यों में हमें दिया गया है। सेकंड, संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध है? Option A article 15, B article 19, C article 24 या डी आर्टिकल 26। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी आर्टिकल 24 के अंदर जो है बालकों से रिलेटेड प्रोविजंस किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। थ्री, भारत ने राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत लिए हैं। ए आयरिश संविधान से, बी अमेरिकी संविधान से, सी भारत सरकार अधिनियम 1935 से या ऑप्शन डी ब्रिटिश संविधान से। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए आयरलैंड के जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ से जो नीति निर्देशक तत्व यानी कि directive principles of state policy जो हैं वो वहाँ से लिए हैं। नंबर फोर, आर्टिकल 21 ए शिक्षा का अधिकार के तहत किस उम्र तक मुफ्त शिक्षा की गारंटी देता है? ए 8 से 18 वर्ष, बी 6 से 14 वर्ष, सी 7 से 13 वर्ष, डी 9 से 15 वर्ष। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 6 से 14 वर्ष तक के जो बालक हैं उन्हें शिक्षा का अधिकार यानी कि राइट टू एजुकेशन के लिए यह मुफ्त शिक्षा की गारंटी देता है। नंबर फाइव, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता का अंत किया गया? A article 15, B article 16, C article 17, D article 18। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी आर्टिकल 17। ये आपको याद रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हमेशा रिपीट होते ही हैं। उस सेक्शन, उस आर्टिकल से जो है या फिर उस सेक्शन से जिससे क्वेश्चन बनना ही चाहिए वहाँ से किसी भी तरीके से किसी भी रूप में एक क्वेश्चन जरूर आएगा। नंबर सिक्स, किस अनुच्छेद में समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता प्रदान की गई है? A article 38, B article 39, C article 39 A या डी आर्टिकल 40 ए। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी आर्टिकल 39 ए। अब जो ये क्वेश्चन आया है वह हमारी जो एग्ज़ाम है उससे रिलेटेड है, निःशुल्क विधिक सहायता यानी कि फ्री लीगल एड। तो इस तरीके के जो प्रश्न है चाहे वो किसी भी सेक्शन या किसी भी एक्ट में हो, हमें उसे याद रखना है क्योंकि जिस पर्पज़ से हम एग्ज़ाम दे रहे हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन या प्रश्न है वो ज़रूर पूछे जाएंगे।
नंबर सेवन, संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य है? A four, B four A, C five या डी थ्री ए। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी फोर ए के अंदर, जिसके अंदर संविधान के मूल कर्तव्य के बारे में बताया गया है। भारत के संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं। ए राज्य पर बाध्यकारी, बी किसी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय, सी मूलभूत अधिकारों का समान, डी देश के शासन में मूलभूत। नंबर एट, भारत के संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं, यानी कि directive principles of state. A राज्य पर बाध्यकारी, बी किसी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय, सी मूलभूत अधिकारों के समान, या डी देश के शासन में मूलभूत। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी देश के शासन में मूलभूत। नाइन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित किए जाने का प्रावधान करता है? A article twenty two two, B article twenty one two, C article twenty two या डी आर्टिकल ट्वेंटी थ्री टू। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी आर्टिकल ट्वेंटी टू जो है वह यह प्रावधान करता है कि एक से अधिक बार जो है कोई अभियोजित हुआ है दंडित नहीं किया जाएगा। ऑप्शन नंबर टेन, कौन सा विकल्प नीति निदेशक तत्व का भाग नहीं है? ए ऐतिहासिक संस्मारकों का संरक्षण, बी अस्पृश्यता का समाप्ति, सी कुटीर उद्योगों का बढ़ावा, या डी नागरिकों के लिए पर्याप्त रोजगार के साधन उपलब्ध कराना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अस्पृश्यता की जो समाप्ति है वह directive principles of state policy के अंतर्गत नहीं आती, यह हमारे फंडामेंटल राइट में दी गई है आर्टिकल 17 में। तो यह कुछ जो है क्वेश्चंस थे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड। अब बात करते हैं सीपीसी सिविल प्रक्रिया संहिता की। न्यायालय द्वारा सेक्शन 89 वन सीपीसी के अंतर्गत मामले को निर्दिष्ट किया जा सकता है। ए माध्यस्थम एवं सुलह यानी कि आर्बिट्रेशन एंड कॉन्सिलिएशन को, बी सुलह एवं बीच बचाव को, सी बीच बचाव एवं लोक अदालत को, या डी माध्यस्थम या सुलह या लोक अदालत या बीच बचाव के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी माध्यस्थम या सुलह या लोक अदालत या बीच बचाव के लिए। नंबर ट्वेल्व, वैकल्पिक विवाद विकल्प के किसी एक तरीके के लिए विकल्प देने के लिए न्यायालय का निदेश उपबंधित है। ए आदेश दस नियम एक क, बी आदेश दस नियम एक ख, या सी आदेश दस नियम एक ग, या डी आदेश दस नियम एक घ। तो इसका जो राइट आंसर है वह है option A order ten rule one A के अंदर जो है सीपीसी के अंदर यह प्रावधान दिया गया है।
इसका जो इंग्लिश वर्जन है वो हमें नहीं मिल पाया था, इसीलिए हमको इसको हिंदी में लेकर आना पड़ा है। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपको इसमें जो ट्रांसलेशन है वो बायर एक्ट में मिल जाएंगे। अगर फिर भी नहीं मिलते हैं तो आप हमसे, अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट है, ट्रांसलेट नहीं हो रहा है, तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको उसको ट्रांसलेट कर कर दे देंगे। नंबर थर्टीन, निर्धन व्यक्ति के रूप में वाद लाने की अनुज्ञा के लिए आवेदन न्यायालय नामंजूर कर देगा। ए, जहां नियमों में विहित रीति से उसकी विरचना किए जाते हुए उसे उपस्थापित नहीं किया गया है। बी, जहां आवेदक निर्धन व्यक्ति नहीं है। सी, जहां आवेदक ने आवेदन प्रस्तुत करने से ठीक पहले वाले दो माह के भीतर कपटपूर्वक संपत्ति का व्ययन कर दिया है। या डी, इनमें से कोई भी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, इनमें से कोई भी स्थिति में आवेदन न्यायालय नामंजूर कर देगा। नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा आदेश निर्धन व्यक्ति द्वारा अपील के संबंध में उपबंध करता है? A order thirty three, B order thirty seven, C order forty one या डी ऑर्डर फोर्टी फोर। तो इसका राइट आंसर है option D order forty four. Number fifteen, order ten rule one A व्यवहार प्रक्रिया संहिता के अनुसार न्यायालय द्वारा पक्षकारों को किसी एक समाधान के माध्यम को चुनने हेतु किस स्तर के बाद निर्देशित किया जाएगा? ए, जवाब दावा प्रस्तुति के पश्चात, वाद प्रदर्शन विरचित किए जाने के पश्चात, या सी, स्वीकृतियों एवं प्रत्याख्यानों को अभिलिखित करने के पश्चात, या डी, किसी भी स्तर पर। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, स्वीकृतियों एवं प्रत्याख्यानों को अभिलिखित करने के पश्चात। सिक्सटीन, आवेदक की निर्धनता के बारे में साक्ष्य लेने के लिए कम से कम कितने दिन का विरोधी पक्षकार एवं सरकारी प्लीडर को सूचना पत्र दिया जाना आवश्यक है? ए पाँच दिन, बी दस दिन, सी पंद्रह दिन या डी एक माह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दस दिन। दस दिन पहले जो है उन्हें सूचना देनी होगी। नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सा न्याय दृष्टांत सेक्शन 89 वैकल्पिक विवाद समाधान के संबंध में महत्वपूर्ण है? ए एफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड विरुद्ध चेरियन वॉर्के कंस्ट्रक्शन कंपनी, बी साक्षी विरुद्ध भारत संघ, सी हुसैन आरा खातून एवं अन्य विरुद्ध गृह सचिव बिहार राज्य, या डी रानीबाई विरुद्ध श्री यदुनंदन राम। तो इसका जो राइट आंसर है वह है option A Afcons infrastructure limited विरुद्ध Cherian Varkey construction company. Number eighteen, जहां दावे में निर्धन व्यक्ति वादी के रूप में सफल होता है वहां दावे के खर्च और न्याय शुल्क शासन वसूल करेगा। ए दावे के वादी से, बी राज्य शासन से, सी उस पक्षकार से जो संदत्त करने हेतु डिक्री द्वारा आदिष्ट है, या डी वसूल योग्य नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी उस पक्षकार से जो संदत्त करने हेतु डिक्री द्वारा आदिष्ट है।
नंबर 19, जहां वाद का उपशमन वादी निर्धन व्यक्ति की मृत्यु के कारण हो जाता है, तब उस स्थिति में क्या न्यायालय न्यायालय फीसों की वसूली के लिए आदेश दे सकेगा? ऑप्शन ए, न्यायालय न्यायालय फीसों की वसूली के लिए आदेश नहीं दे सकता। बी, न्यायालय फीसों की वसूली के आदेश दे सकेगा। सी, न्यायालय फीसों के 50% भाग के लिए वसूली का आदेश दे सकता है। या डी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, न्यायालय फीस की वसूली के आदेश दे सकेगा। नंबर 20, यदि कोई दावा आदेश 10 के तहत सुलह मंच के समक्ष भेजा जाता है और वह निराकृत नहीं होता है, तब मंच मामले को भेजेगा। ए, दोबारा संबंधित न्यायालय को, बी, मार्गदर्शन के लिए जिला न्यायाधीश को, या सी, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के न्यायालय को, या डी, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण को। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, दोबारा संबंधित न्यायालय को जो है मंच उसे भेज देगा। नंबर 21, आईपीसी, किसी पुरुष द्वारा किसी महिला के साथ उसकी सहमति से संभोग किया जाता है वह बलात्कार है यदि उस महिला की आयु डैश वर्ष से कम है। ए 16 वर्ष, बी 17 वर्ष, सी 18 वर्ष या डी 20 वर्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 18 वर्ष से कम है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है क्योंकि ये पूछा जा सकता है वापस। 22, भारतीय दंड संहिता की धारा 65 के अनुसार अर्थदंड अदा न करने के एवज में दंडादेश होगा। ए, अपराध के लिए निर्धारित अधिकतम दंड का एक तिहाई, अपराध के लिए निर्धारित दंड का एक चौथाई, अपराध के लिए निर्धारित अधिकतम दंड का आधा, या अपराध के लिए निर्धारित अधिकतम दंड के बराबर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, एक चौथाई जो है, यानी कि जो अपराध है उसके लिए जो उपबंधित दंड है, पनिशमेंट है, उस पनिशमेंट का एक चौथाई, वन फोर्थ जो है, अगर कोई अर्थदंड यानी कि फाइन नहीं बढ़ता है तो उसे यहाँ पर दिया जाएगा। नंबर 23, कोई बात अपराध नहीं है जो एक शिशु द्वारा की जाती है जिसकी आयु डैश वर्ष के अंदर हो। ए पाँच वर्ष, बी सात वर्ष, सी बारह वर्ष या डी अट्ठारह वर्ष। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, सात वर्ष से कम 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 आयु का जो शिशु है उसके द्वारा अगर कुछ कार्य किया जाता है तो वो एक्सेप्शन में आता है। जब हम आईपीसी पढ़ेंगे तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नंबर 24, भारतीय दंड विधि की धारा 498 ए के अंतर्गत क्रूर क्रूरता क्रुएल्टी में सम्मिलित नहीं है। ए महिला को परेशान करना, बी शारीरिक क्रूरता, सी मानसिक क्रूरता या डी पत्नी द्वारा क्रूरता। तो ये क्लियर है, ये आंसर सभी को पता होगा। इसका जो आंसर है ऑप्शन डी पत्नी द्वारा क्रूरता इसके अंतर्गत नहीं आती है। नंबर 25, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत प्रत्येक लूट है। ए चोरी, बी उद्यापन, सी या तो चोरी या उद्यापन यानी कि एक्सटॉर्शन, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, या तो चोरी या उद्यापन, या तो या तो वह चोरी हो सकती है, थेफ्ट हो सकता है या एक्सटॉर्शन हो सकता है। नंबर 26, विष द्वारा जेड की हत्या करने के आशय से ए विष खरीदता है, यानी कि वह जहर खरीदता है और उसे भोजन में मिला देता है और उसे जेड की मेज पर खाने के लिए रख देता है। तब ए ने कौन सा अपराध किया? ऑप्शन ए सेक्शन 307 के अंतर्गत अपराध किया है। अभी तक ए ने धारा 307 भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध नहीं किया है। सेक्शन 307 के तहत अपराध करने की तैयारी की है, जो कि अपराध है, या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 307 के अंतर्गत जो है उसने अपराध किया है। ये सीधे सीधे इलस्ट्रेशन से उठा के यहाँ पर पूछा गया है, तो इसलिए जहाँ तक हो सके जो मेन सेक्शन है उनके इलस्ट्रेशन भी आपको पढ़ना है। नंबर 27, क देखता है कि यह की थैली जिसमें धन है यह से गिर गई है। क वह थैली यह को प्रत्यावर्तित करने के आशय से उठा लेता है, किंतु तत्पश्चात उसे अपने उपयोग के लिए विनियोजित कर लेता है। क ने कौन सा अपराध किया है? ए, क ने 403 भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध किया है। क ने धारा 403 भारतीय दंड संहिता के तहत कोई अपराध नहीं किया है। क ने सेक्शन 403 ऑब्लिक 511 भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध किया है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, उसने जो है 403 भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध किया है। नंबर 28, ए जेड के घर में उसकी खिड़की से प्रवेश कर गृह अतिचार करता है। वह है ए रिष्टि, बी गृहभेदन, सी प्रच्छन्न गृह अतिचार, या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है गृहभेदन, हाउस ब्रेकिंग जो है इसके अंदर आएगा ऑप्शन बी। 29, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा घटक दंगा गठित करने हेतु आवश्यक नहीं है? ए दो या दो से अधिक व्यक्ति, बी लोक स्थान पर लड़ाई होना, सी लोक शांति में विघ्न कारित करना, या डी किसी आम जन के व्यक्ति को शोभ कारित करना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी किसी आम जन के व्यक्ति को शोभ कारित करना। थर्टी, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत कौन सा ऐसा अपराध है जो तैयारी के स्तर पर दंडनीय है, यानी कि प्रिपरेशन की स्टेज पर भी जो है वह अपराध दंडनीय है, पनिशेबल है, वो कौन सा अपराध है? ऑप्शन ए लूट, बी डकैती, सी हत्या, या डी बलात्संग। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी डकैती। जो है यदि कोई डकैती की योजना बना रहे हैं तब भी वह जो है पनिशेबल होती है, तो इसीलिए यहाँ पर इसके लिए पूछा गया है। सीआरपीसी 31 सेक्शन 265 ए दंड प्रक्रिया संहिता संबंधित है। ए संक्षिप्त विचारण यानी कि समरी ट्रायल, बी सौदा अभिवाक, सी अभियुक्त की पहचान, या डी बलात्कार पीड़ित का चिकित्सीय परीक्षण। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सौदा अभिवाक जो है यहाँ पर 265 ए से संबंधित है। 32 दंड प्रक्रिया संहिता की सेक्शन 357 सी संबंधित है। ए पीड़ित प्रतिकर योजना, पीड़ितों का उपचार, सी अपराधों का शमन, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी पीड़ितों का उपचार।
थर्टी थ्री, जहां विधि द्वारा किसी अपराध के लिए न्यूनतम दंड निर्धारित किया गया है, वहां न्यायालय द्वारा अभियुक्त को सोधा अभिवाक के अंतर्गत कितना दंडादेश दिया जा सकता है? ए न्यूनतम दंडादेश का एक चौथाई, बी न्यूनतम दंडादेश का एक तिहाई, सी न्यूनतम दंडादेश का आधा या डी अधिकतम दंडादेश का एक चौथाई। यहाँ सोधा अभिवाक का मतलब होता है प्ली बार्गेनिंग, जो कि इंग्लिश ट्रांसलेशन है इसका। इसका राइट आंसर है थर्टी थ्री का ऑप्शन सी न्यूनतम दंडादेश, यानी कि जो मिनिमम पनिशमेंट है उसका हाफ, आधा। थर्टी फोर, निम्नलिखित में से दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत अभियुक्त का उसकी पसंद के प्लीडर द्वारा प्रतिरक्षा करे जाने का अधिकार दिया गया है? ये इंपॉर्टेंट है और ये हमारी जो एग्जाम है उससे रिलेटेड है, इसलिए इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि वापस से पूछा जा सकता है। ऑप्शन सेक्शन 301, सेक्शन 302, सेक्शन 303 या सेक्शन 304। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी सेक्शन 303 के अंदर जो है यह प्रोविज़न दिया गया है। नंबर 35, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत पूर्व दोष सिद्धि की दशा में वर्धित दंड से दंडनीय अपराध होने पर ए ऐसा अपराध न्यायालय की अनुमति से शमनीय होगा, बी ऐसा अपराध शमनीय नहीं होगा, सी ऐसा अपराध शमनीय होगा या डी ऐसा अपराध शमनीय हो सकेगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शमनीय नहीं होगा, यानी कि वह कंपाउंडेबल नहीं होगा। 36, भरण पोषण के आदेश का प्रवर्तन दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में उपबंधित है? A section 125, B section 126, C section 127, D section 128। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सेक्शन 128 के अंदर जो ऑर्डर दिया जाता है भरण पोषण का, उसके प्रवर्तन के लिए जो है उपबंध किया गया है। नंबर 37, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 357 ए के अनुसार राज्य अथवा जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा उचित प्रतिकर प्रदान किए जाने के संबंध में जांच कितने माह में पूर्ण किया जाना आवश्यक है? ए एक माह, बी दो माह, सी तीन माह या डी कोई निश्चित समय नहीं है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दो माह के अंदर उन्हें जांच पूरी करनी होगी। नंबर 38, सेक्शन 357 बी व 357 सी किस वर्ष के संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़े गए? ए 2009, बी 2011, सी 2013 या डी 2014। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 2013 का जो संशोधन था, अमेंडमेंट था, उसके द्वारा यह जोड़ा गया था। इसके साथ साथ आपको जो एमपी के अमेंडमेंट्स हुए हैं उसके बारे में भी याद रखना है। यदि कोई इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसके अंदर इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट हुआ है एमपी के लिए, तो वो आपको याद, याद रखना है क्योंकि यह पूछा जा सकता है। नंबर 39, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 265 च के अधीन दिया गया निर्णय ए अपीलीय होगा, बी अपीलीय नहीं होगा, सी पुनरीक्षण योग्य होगा या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है अपीलीय नहीं होगा, यानी कि नॉन अपीलेंट ऑर्डर होगा जो टू सिक्सटी फाइव च के अंदर दिया जाएगा।
नंबर फोर्टी, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 357 ए सबसेक्शन टू के अंतर्गत प्रतिकर की मात्रा का निर्धारण करता है। कंपेंसेशन की जो मात्रा होगी वह क्या कौन निर्धारित करेगा वो पूछा गया है। ए जिला न्यायाधीश यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज, या बी जिलाधीश, सी जिला विधिक सेवा प्राधिकरण या राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जिला विधिक सेवा प्राधिकरण या राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जो है यहाँ पर उसकी प्रतिकर की मात्रा डिसाइड करेगा। 41 कितने वर्ष से कम आयु के व्यक्ति के साथ अपराध होने पर दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 265 ए के प्रावधान लागू नहीं होंगे? ए 15 वर्ष, बी 12 वर्ष, सी 14 वर्ष या डी 18 वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी 14 वर्ष से कम आयु के ऊपर जो है यहाँ के प्रावधान लागू नहीं होंगे। 42 दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 320 एक दो के तहत मध्य प्रदेश राज्य संसद राज्य संशोधन के प्रभाव स्वरूप कौन सा अपराध शमनीय है? ए 148 आईपीसी, बी 326 आईपीसी या सी 307 आईपीसी या डी 498 ए आईपीसी। तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन ए 148 जो आईपीसी अपराध है वह यहाँ पर शमनीय है। 43 पत्नी अपने पति से सेक्शन 125 दंड प्रक्रिया संहिता के तहत निम्न परिस्थिति में भरण पोषण प्राप्त करने की हकदार नहीं होती है। ए यदि उसने पति से तलाक ले लिया है और दोबारा शादी नहीं की है। बी यदि वह स्वयं का भरण पोषण करने के लिए असमर्थ है। सी यदि पत्नी ने अपने पति के साथ इस आधार पर रहने से इनकार कर दिया है कि वह रखेल रखता है। या डी यदि वह जारता की दशा में रह रही है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी यदि वह जारता की दशा में रह रही है। लेकिन अब इसके अंदर कुछ चेंजेस हो चुके हैं, कुछ अमेंडमेंट्स आ चुके हैं, तो कुछ आंसर्स जो हैं बदल भी जा सकते हैं, तो उसको एक बार आप वेरीफाई कर लीजिएगा। 44 दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी की सेक्शन 321 के अंतर्गत अभियोजन कौन वापिस ले सकता है? ए राज्य शासन, बी किसी मामले का भार साधक कोई लोक अभियोजक न्यायालय की सम्मति से, सी किसी मामले का भार साधक कोई लोक अभियोजक न्यायालय की सम्मति के बिना, या डी इनमें से सभी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि किसी मामले का भार साधक कोई लोक अभियोजक जिला न्यायालय की सम्मति से। 45 निम्नलिखित में कौन सेक्शन 125 दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत भरण पोषण प्राप्त करने का अधिकारी नहीं है? ए माता, बी अवयस्क विवाहित संतान, सी वयस्क विवाहित पुत्री जहां ऐसी पुत्री मानसिक असामान्यता के कारण भरण पोषण में अक्षम है, या डी पिता। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी वयस्क विवाहित पुत्री।
किशोर न्याय बालकों की देखरेख एवं संरक्षण अधिनियम 2015, इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट्स हो गए हैं, जिस वजह से इस पेपर में जो आंसर्स दे रखे हैं वो, वो उसी वक्त के अकॉर्डिंग दिए हुए हैं, इसलिए जो नए आंसर्स हैं उसके लिए एक बार आप नया एक्ट अपडेट देखिएगा। अगर आपको फिर भी नहीं मिलता है तो आप हमसे उसके बारे में पूछ सकते हैं, हम आपको नए एक्ट के बारे में बता देंगे। 46 किशोर न्याय बालकों की देखरेख एवं संरक्षण अधिनियम 2015 में बालक से वह व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने डैश वर्ष की आयु पूर्ण नहीं की है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, 18 वर्ष की आयु पूर्ण नहीं की है। 47 किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अंतर्गत विधि संबंधित विरोध में किशोर से कोई ऐसा किशोर अभिप्रेत है जो डैश की तिथि तक 18 वर्ष की उम्र पूर्ण न किया हो। ए गिरफ्तार करने, बी दोष सिद्धि, सी अपराध किए जाने या डी न्यायालय द्वारा संज्ञान लेने। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, अपराध के किए जाने की तिथि तक 18 वर्ष की उम्र पूर्ण न की हो। 48 किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अधीन जघन्य अपराध में वह अपराध सम्मिलित है जिसमें कारावास का दंड है तीन वर्ष या उससे अधिक, पाँच वर्ष या उससे अधिक, सात वर्ष या उससे अधिक, दस वर्ष या उससे अधिक। इसका राइट आंसर है सात वर्ष या उससे अधिक, ऑप्शन सी। किशोर न्याय अधिनियम 2015 की धारा चार के अनुसार किशोर न्याय बोर्ड में एक प्रधान मजिस्ट्रेट और डैश सामाजिक कार्यकर्ता होंगे। ए दो, बी तीन, सी चार या डी पाँच। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दो सामाजिक कार्यकर्ता होंगे। 50 किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अंतर्गत कौन बालक को दत्तक ग्रहण के लिए विधिक रूप से स्वतंत्र घोषित करेगा? ए बाल कल्याण समिति, बी बाल कल्याण अधिकारी, सी किशोर न्यायालय या डी बाल कल्याण पुलिस अधिकारी। तो इसका राइट आंसर है बाल कल्याण समिति। जो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी है वह यहाँ पर निर्धारित करेगी। तो ये चाइल्ड वेलफेयर कमेटी जो है उसके बारे में हम इसके पहले जो एक्ट हमने देखा उसमें हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद जो जस्टिस, जुवेनाइल जस्टिस जो हम देखने वाले हैं उसके अंदर भी हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। दहेज प्रतिषेध अधिनियम यानी कि डोरी डोरी प्रोहिबिशन एक्ट 1961, इसका वीडियो और जो है हम ऑलरेडी हमारे चैनल पर पोस्ट कर चुके हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ, तो आप वो भी इसको देख सकते हैं। 51 दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अधीन अपराध है ए शमनीय, बी न्यायालय की अनुमति से शमनीय, सी अशमनीय या डी जमानती। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी अशमनीय यानी कि नॉन कंपाउंडेबल। 52 दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 के अंतर्गत दहेज कोई ऐसी संपत्ति या मूल्यवान वस्तु अभिप्रेत है जो ए केवल विवाह के समय दी गई हो, बी केवल विवाह के पश्चात किसी समय दी गई हो, सी केवल विवाह के पूर्व किसी समय दी गई हो या डी विवाह के समय या उसके पूर्व या पश्चात किसी समय विवाह के संबंध में दी गई हो या दी जाने के लिए करार की गई हो। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, विवाह के समय, उसके पूर्व या पश्चात दी गई हो या करार की गई हो। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसके ऑप्शंस बदल दिए गए हैं, तो इसलिए आप देखते रहिएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और कहाँ से हुए हैं। तो इससे आपके लिए ईजी हो जाएगा यह समझना कि आखिर कौन-कौन से सेक्शन इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पज से। 53 दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अधीन अपराध का संज्ञान ले सकता है। द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट, कार्यपालक मजिस्ट्रेट, महानगर मजिस्ट्रेट या प्रथम न्यायिक मजिस्ट्रेट या डी कोई भी न्यायिक मजिस्ट्रेट। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी महानगर मजिस्ट्रेट यानी कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या जेएमएफसी। 54 दहेज प्रतिषेध अधिनियम की सेक्शन 6 के अनुसार जहां स्त्री की मृत्यु उसके विवाह के सात वर्ष के भीतर प्राकृतिक कारणों से अन्यथा हो जाती है, वहां उसकी संपत्ति अंतरित होगी। ए यदि उसके संतान है तो उसके माता-पिता को, यदि उसकी संतान है तो उसके ऐसी संतान को अंतरित की जाएगी और ऐसे अंतरण तक ऐसी संतान के लिए न्यास के रूप में धारण की जाएगी। सी यदि उसके संतान नहीं है तो उसके पति के माता-पिता को, या डी उसके पति को। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यदि उसकी संतान है तो उसकी ऐसी संतान को अंतरित की जाएगी और ऐसे अंतरण तक ऐसी संतान के लिए न्यास के रूप में धारण की जाएगी। नंबर 55 ऐसी भेंटों को जो वधू को विवाह के समय उस निमित्त कोई मांग किए बिना दी जाती है या उनके संबंध में लागू नहीं होगी, परंतु यदि ऐसी भेंट इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों के अनुसार रखी गई सूची में दर्ज की जाए तो ये भेंट दहेज प्रतिषेध अधिनियम के तहत दहेज की परिधि में आएगी। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी नहीं। 56 घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की सेक्शन 16 संबंधित है। ए नोटिस की तामीली, बी साझी गृहस्थी में निवास करने का अधिकार, सी कार्यवाहियों का बंद कमरे में किया जाना, या डी संरक्षण आदेश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कार्यवाहियों का बंद कमरे में किया जाना। सेक्शन 16 के अंदर इसके लिए प्रोविजन किया गया है। 57 घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत साझेदारी की गृहस्थी से गृहस्थी अभिप्रेत है जहां व्यथित व्यक्ति रहता है, बी जहां व्यथित व्यक्ति किसी समय घरेलू रिश्तेदारी में निवासरत रहा है, सी जहां व्यथित व्यक्ति और प्रतिवादी द्वारा स्वयं के या तो संयुक्त रूप से स्वामित्व या किराए का मकान, इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये जो सभी हैं इसके अंतर्गत गृहस्थी से अभिप्रेत हैं। 58 घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की धारा 31 के अंतर्गत अधिकतम कितने दंडादेश का प्रावधान है? ए एक वर्ष का कारावास या बीस हजार रुपये जुर्माना या दोनों, छः वर्ष का छः माह का कारावास या दस हजार रुपये जुर्माना या दोनों, दो वर्ष का कारावास या बीस हजार रुपये जुर्माना या दोनों, या डी पाँच वर्ष का कारावास या दस हजार रुपये जुर्माना या दोनों। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए एक वर्ष का कारावास या बीस हजार रुपये जुर्माना या दोनों।
59 घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम के अधीन पारित कोई भी आदेश प्रवर्तनीय होगा। ए, आदेश करने वाले न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। बी, उस राज्य में उस जिसमें आदेश पारित करने वाला न्यायालय स्थित है। सी, भारत में सर्वत्र। या डी, उस जिले में जिसमें आदेश पारित करने वाला न्यायालय स्थित है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, भारत में सर्वत्र। 60 घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की धारा टू छः के अंतर्गत घरेलू हिंसा में आता है। ए, शारीरिक एवं लैंगिक दुरुपयोग। बी, आर्थिक दुरुपयोग। सी, मौखिक एवं भावनात्मक दुरुपयोग। या डी, इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। गर्भधारण पूर्व और प्रसव पूर्व निदान तकनीक लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम 1994 यानी कि पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट, इसके लिए ऑलरेडी हम हमारे चैनल पर वीडियो पोस्ट कर चुके हैं। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देखिए, क्योंकि उसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हमने कवर किए हैं एग्जाम पर्पज से। 61 गर्भधारण पूर्व और प्रसव पूर्व निदान तकनीक लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अंतर्गत अपराध है। ए, असंज्ञेय अजमानती तथा शमनीय। बी, असंज्ञेय जमानती तथा अशमनीय। सी, संज्ञेय जमानती तथा शमनीय। डी, संज्ञेय अजमानती तथा अशमनीय। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, संज्ञेय अजमानती तथा अशमनीय, यानी कि नॉन बेलेबल, नॉन कंपाउंडेबल और कॉग्निजेबल। 62 पीसी और पीएनडीटी अधिनियम 1994 के अंतर्गत भ्रूण का अभिप्राय निषेचन के बाद एक विकासशील मानव जीव डैश के अंत तक है। ए तीन सप्ताह, बी पाँच सप्ताह, सी आठ सप्ताह या डी बारह सप्ताह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी आठ सप्ताह, जो कि हमने उसके अंदर आपको इससे रिलेटेड डेफिनेशन बताई थी, उसमें हमने आपको बताया हुआ है एक्ट के अंदर कि क्या इंपॉर्टेंट उसके अंदर जो है आपको याद रखना है। 63 पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट 1994 की धारा टू ज के अंतर्गत बाल चिकित्सक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसके पास, यानी कि जो चाइल्ड डॉक्टर है उससे क्या व्यक्ति अभिप्रेत है उसके बारे में उसमें बताया गया है। बाल चिकित्सा विज्ञान में स्नातक अर्हता है, बाल चिकित्सा विज्ञान में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी है, बाल चिकित्सा विज्ञान में विशेष योग्यता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, बाल चिकित्सा विज्ञान में स्नातकोत्तर अर्हता है। 64 पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट 1994 के अंतर्गत अपराधों का संज्ञान किया जा सकता है। ए, पुलिस द्वारा प्रस्तुत अभियोग पत्र पर, बी, पुलिस द्वारा प्रस्तुत परिवाद पत्र पर, सी, समुचित प्राधिकारी या प्राधिकृत अधिकारी द्वारा किए गए परिवाद पर, या डी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, समुचित प्राधिकारी यानी कि जो अथॉरिटी है उसके द्वारा या प्राधिकृत अधिकारी जो है उसके द्वारा परिवाद किए जाने पर।
65 किस अप्रसामान्यता यानी कि एबनॉर्मलिटी के लिए प्रसव पूर्व निदान तकनीक अंतर्गत धारा चार subsection two PC and PNDT act 1994 का उपयोग नहीं किया जा सकता। तो इसके अंदर कुछ छः पॉइंट्स बताए गए हैं कि सिर्फ उसी के लिए उस टेक्निक का यूज़ किया जा सकता है और किसके लिए नहीं किया जाता है वो हमें यहाँ बताना है। गुण सूत्रीय अप्रसामान्यताएं, आनुवंशिकी मेटाबोली रोग, सी जन्मजाति असंगतियाँ, हड्डियों की अप्रसामान्यताएं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी हड्डियों की अप्रसामान्यताएं। 66 लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012। लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत अपराध विचारणीय है विशेष न्यायालय द्वारा, विशेष किशोर न्यायालय द्वारा, सी न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी द्वारा या डी मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा। तो इसका राइट आंसर है विशेष न्यायालय द्वारा, स्पेशल कोर्ट के द्वारा जो है यहाँ पर यह अपराध सुनिश्चित किए जाएंगे या विचारण किए जाएंगे। 67 लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत कोई विशेष न्यायालय किसी अपराध का संज्ञान ले सकेगा। इसका जो राइट आंसर है 67 का वो है ऑप्शन बी मजिस्ट्रेट द्वारा आरोपी को विचारण के लिए सुपुर्द किए बिना भी जो है यहाँ पर वह संज्ञान ले सकेगा। 68 पोस्को अधिनियम 2012 की धारा प्रावधानित करती है। ए अधिनियम के क्रियान्वयन की मॉनिटरिंग, बी अधिनियम के बारे में लोक जागरूकता, सी अनुकल्पिक दंड या डी नियम बनाने की शक्ति। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी अधिनियम के बारे में लोक जागरूकता। इसका जो इस एक्ट का जो डिटेल्ड वीडियो है वो भी हम ऑलरेडी हमारे चैनल पर पोस्ट कर चुके हैं, अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देखें। 69 जो कोई डेढ़ वर्ष से कम आयु के किसी बालक पर प्रवेशन लैंगिक हमला करता है वह धारा पाँच अंग लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के तहत गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमला करता है यह कहा जाता है। ए 16 वर्ष, बी 15 वर्ष, सी 12 वर्ष या डी 9 वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी 12 वर्ष से कम आयु। यह अमेंडमेंट के बाद जोड़ा गया है, इसलिए यह अभी भी पूरी संभावना है कि ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सेक्शन 22 टू लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम प्रावधान करती है कि जहां किसी बालक द्वारा कोई मिथ्या परिवाद किया गया है या मिथ्या सूचना उपलब्ध कराई गई है, ऐसे बालक पर कोई दंड अधिरोपित नहीं किया जाएगा। ऐसे बालक को कारावास से जिसकी अवधि छः माह तक की हो सकेगी और अर्थदंड से भी दंडनीय करेगा। सी ऐसे बालक के संरक्षक ऐसे कारावास से जिसकी अवधि छः माह तक की हो सकेगी और अर्थदंड से भी दंडनीय होगा। बालक को कारावास से जिसकी अवधि तीन माह तक की हो सकेगी और अर्थदंड से भी दंडनीय होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए बालक पर कोई दंड अधिरोपित नहीं किया जाएगा।
71 मोटर यान अधिनियम 1988 यह जो पोर्शन है मोटर व्हीकल एक्ट का, यहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे एडीपीओ हो चाहे डीएलओ हो। तो इसको ज़रा अच्छे से करना है ताकि जो मैक्सिमम मार्क्स है वो हम यहाँ से कवर कर सकें। 71 सेक्शन 166 मोटर यान अधिनियम के अंतर्गत क्षतिपूर्ति आवेदन प्रस्तुत करने की परिसीमा है, यानी कि लिमिटेशन है। ए, दुर्घटना से छः माह के अंदर, बी, दुर्घटना से एक वर्ष के अंदर, सी, दुर्घटना से दो वर्ष तक, या डी, दुर्घटना के संबंध में अधिकरण के समक्ष आवेदन प्रस्तुत करने की कोई परिसीमा नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, कोई परिसीमा नहीं है। लेकिन आपको एक बार और बता दें कि जो ये एक्ट है इसके अंदर अमेंडमेंट हो चुके हैं, तो बहुत सारे आंसर वेरी कर सकते हैं, इसलिए इसको एक बार आप बेयर एक्ट में वेरीफाई जरूर कीजिएगा। अगर फिर भी नहीं मिलता है तो आप हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। 72 मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के सेकंड अनुसूची में अंतर्गत उन लोगों के लिए जिनकी दुर्घटना के पूर्व कोई आय नहीं है, घातक और निःशक्तता गैर घातक दुर्घटनाओं में प्रतिकर के लिए काल्पनिक आय होगी, यानी कि जिनके पास कोई नौकरी या कोई आय नहीं है, इनकम सोर्स नहीं है, यदि उनका दुर्घटना होती है, एक्सीडेंट होता है, उसमें अगर वो घायल होते हैं, तब ऐसी स्थिति में उनकी क्या आय मानी जाएगी वह इसमें बताई हुई है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, फिफ्टीन थाउजेंड प्रतिवर्ष, पंद्रह हज़ार रुपये प्रतिवर्ष। ये सारे जो आंसर्स हैं वह 2016 के अकॉर्डिंग हैं, इसके अंदर चेंजेस हो सकते हैं, तो इसे आप वेरीफाई जरूर कीजिएगा। 73 किसी मामले में निर्धारित किया गया कि महिलाओं या बच्चों को देय प्रतिकर राशि लाभप्रद लंबी अवधि की सावधि जमाओं में जमा किया जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है option D, general manager Kerala SRTC विरुद्ध सुसम्मा थॉमस 1994 टू एससीसी 176 का जो मामला था उसमें यह निर्धारित किया गया था। सेक्शन 142 मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी प्रावधानित करती है कि ऐसे प्रतिकर की राशि जो किसी व्यक्ति की मृत्यु के बारे में उपधारा एक के अधीन संदेह है वह डैश की नियत राशि होगी। ए पंद्रह हज़ार, बी पचास हज़ार, सी पंद्रह हज़ार, जो ऑप्शन है वो पचहत्तर हज़ार सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, सी फिफ्टीन थाउजेंड या डी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी पचास हज़ार रुपये, fifty thousand rupees. Seventy five motor यान अधिनियम 1988 की किस धारा आ, की धारा 163 ए एवं अनुसूची दो के तहत मृतक की आय में से उसकी स्वयं के व्यय के रूप में कितनी राशि कम की जानी चाहिए? एक चौथाई, एक तिहाई, आधी या तीन चौथाई? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, एक तिहाई जो है उसमें से कम कर देनी चाहिए। कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1984 76 कुटुंब न्यायालय में न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, सी उच्च न्यायालय के सहमति से राज्य शासन या डी संबंधित जिले के जिला न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उच्च न्यायालय के सहमति से राज्य शासन। 77 कुटुंब न्यायालय के निर्णय या आदेश के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जाने की अवधि होगी। 90 डेज, 60 डेज, 30 डेज या 6 मंथ्स। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी 30 दिनों के भीतर अपील करनी होगी। 78 कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1984 के अंतर्गत कोई व्यक्ति कुटुंब न्यायालय का न्यायाधीश तभी कह सक तभी तक रह सकता है जब तक कि वह ए 62 वर्ष की आयु प्राप्त करता है, 60 वर्ष की आयु प्राप्त करता है, पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करता है या अट्ठावन वर्ष की आयु प्राप्त करता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए 62 वर्ष की आयु प्राप्त करता है। 79 जहां कोई कुटुंब न्यायालय किसी क्षेत्र के लिए स्थापित किया गया है वहां ऐसे क्षेत्र के संबंध में किसी मजिस्ट्रेट को दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अध्याय 9 के अधीन ए अधिकारिता होगी, कोई अधिकारिता नहीं होगी, सी कुटुंब न्यायालय के अनुमति से अधिकारिता होगी या डी उच्च न्यायालय की अनुमति से अधिकारिता होगी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी कोई अधिकारिता नहीं होगी। 80 सेक्शन 7 कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1984 में क्षेत्राधिकार संबंधी प्रावधान है और इस प्रावधान के तहत कुटुंब न्यायालय को कौन से वाद और कार्यवाहियों में सुनवाई का अधिकार नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी किसी अवयस्क की संपत्ति के संबंध में प्रस्तुत वाद या कार्यवाही के अंतर्गत जो है उसे क्षेत्राधिकार नहीं है। हिंदू विधि और मुस्लिम विधि। 81 निम्न में से कौन सा तत्व मुस्लिम विधि के अधीन वेद हिबा के लिए आवश्यक नहीं है? ए घोषणा, बी स्वीकारोक्ति, सी आधिपत्य का परिधान या डी हिबा का लेखबद्ध होना। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी हिबा का लेखबद्ध होना। 82 हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की सेक्शन 11 के अंतर्गत शून्य विवाह के मामले में अकृतता की डिग्री प्राप्त की जा सकेगी। ए पुरुष, बी महिला, सी या तो पुरुष द्वारा या महिला द्वारा या डी केवल महिला द्वारा पुरुष द्वारा नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी या तो पुरुष द्वारा या महिला द्वारा। दहेज या मेहर प्राप्त होता है आत्यंतिक रूप से पत्नी को, केवल पत्नी के पिता को, केवल पत्नी की माता को या डी अंशतः रूप से पत्नी को और अंशतः रूप से पत्नी के माता पिता को। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए आत्यंतिक रूप से पत्नी को।
84 किस प्रारूप में उद्घोषणा के क्षण से तलाक प्रभावी एवं अप्रतिसंहरणीय होगा? ए तलाक उल बिदात, बी अहसन प्रारूप में तलाक, सी हसन प्रारूप में तलाक, इनमें से सभी। 84 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए तलाक उल बिदात। अब इसके अंदर कुछ चीज़ें जो है चेंजेस हुई हैं, उसका अपडेट अपडेशन जो है वो हम आपको जल्द बता देंगे। 85 हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के अंतर्गत मृतक हिंदू पुरुष के वर्ग एक का कौन उत्तराधिकारी नहीं है? ए पिता, बी माता, सी पुत्र या डी पुत्री। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए पिता। 86 मिताक्षरा स्कूल के अंतर्गत सहदायिकी हित न्यायगत होता है। ए प्रतिनिधित्व द्वारा, बी उत्तरजीविता द्वारा, सी बाधित विरासत द्वारा या डी अबाधित अबाधित विरासत द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन बी उत्तरजीविता द्वारा। 87 सुन्नी विधि में अवयस्क के विवाह के लिए कौन संरक्षक हो सकता है? ए पिता की उपस्थिति में माता, माता की उपस्थिति में दादी, सगे चाचा की उपस्थिति में ममेरा चाचा या डी पिता। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी पिता। 88 तलाक के पश्चात एक मुस्लिम महिला ए पुनः विवाह नहीं कर सकती, तुरंत विवाह कर सकती है, सी इद्दत की अवधि गुजरने के पश्चात विवाह कर सकती है, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी इद्दत की अवधि गुजरने के पश्चात विवाह कर सकती है। 89 मुस्लिम विधि में वसीयत निष्पादित की जा सकती है, केवल एक चौथाई संपत्ति की, केवल एक तिहाई संपत्ति की, केवल आधी संपत्ति की या डी पूर्ण संपत्ति की। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी एक तिहाई संपत्ति की। 90 वक्फ अधिनियम 1995 के तहत वक्फ विवाद को कौन निर्णीत करता है? सिविल न्यायालय, वक्फ अधिकरण, वक्फ मंडल या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी वक्फ अधिकरण। माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996। 91 माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की सेक्शन 34 के अंतर्गत माध्यस्थम पंचाट अपास्त करने के लिए आवेदन पर कितना विलंब क्षमा किया जा सकता है? ए विलंब क्षमा नहीं किया जाता, अधिकतम 30 दिन का, सी अधिकतम 60 दिन का या डी अधिकतम 90 दिन का। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी अधिकतम 30 दिन का विलंब क्षमा किया जा सकता है। 92 माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की सेक्शन 7 के अनुसार एक माध्यस्थम करार होगा, लिखित करार, मौखिक करार, या तो लिखित या मौखिक, या डी न लिखित और न ही मौखिक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए लिखित करार होगा। 93 माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996 के अनुसार माध्यस्थम पंचाट पारित होने के पश्चात प्रत्येक पक्षकार को प्रदान किया जाएगा। ए मूल पंचाट, पंचाट की एक हस्ताक्षरित प्रतिलिपि, सी पंचाट की छाया प्रति या डी पंचाट की एक अहस्ताक्षरित प्रतिलिपि।
इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, पंचाट की एक हस्ताक्षरित प्रतिलिपि। 94 माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम के अनुसार माध्यस्थम पंचाट उसी ढंग से प्रवर्तित किया जाएगा जैसे कि वह डैश एक डिक्री हो। ए स्थानीय निकाय की, न्यायालय की, अधिकरण की या डी राजस्व न्यायालय की। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, न्यायालय की एक डिक्री हो। 95 माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम के अनुसार किसी पक्षकार द्वारा माध्यस्थम पंचाट को अपास्त करने के लिए आवेदन उस पक्षकार द्वारा पंचाट की प्राप्ति के कितने दिनों के भीतर प्रस्तुत कर देना चाहिए? ए तीन महीने, बी तीस दिन या सी साठ दिन या डी पैंतालीस दिन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, तीन महीने के अंदर प्रस्तुत कर देना चाहिए। ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008। 96 ग्राम न्यायालय अधिनियम के अनुसार ग्राम न्यायालय में न्यायाधिकारी की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्य शासन या डी राज्य उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्य शासन यहाँ पर नियुक्ति करता है। ग्राम न्यायालय अधिनियम के अनुसार निम्न अपराधों में से किस अपराध के तहत ग्राम न्यायालय संज्ञान नहीं ले सकता? इसका राइट आंसर है भारतीय दंड संहिता की सेक्शन 377 के अंतर्गत जो अपराध है उसका संज्ञान जो है ग्राम न्यायालय नहीं लेगा। 98 ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के अनुसार ग्राम न्यायालय में लंबित सिविल मामलों को कौन स्थानांतरित कर सकता है? मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, सत्र न्यायाधीश, केवल उच्च न्यायालय या डी जिला न्यायालय। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी जिला न्यायालय, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है उसको ट्रांसफ़र कर सकता है। 99 सिविल विवाद के मामले में ग्राम न्यायालय अधिनियम के अधीन प्रत्येक वाद, दावा या विवाद संस्थित किया जाएगा। वाद पत्र द्वारा जैसा सिविल प्रक्रिया संहिता में विहित है, एक सौ रुपये से अनधिक की फीस के साथ आवेदन करके, सी मौखिक अनुरोध पर या डी दो सौ रुपये से अनधिक की फीस के साथ आवेदन करके। तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन बी, एक सौ रुपये से अनधिक की फीस के साथ आवेदन करके। हंड्रेड ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के अनुसार निम्न में से क्या सही नहीं है? ए ग्राम पंचायत द्वारा ग्राम न्यायालय द्वारा विचारणीय दावों में मियाद अधिनियम 1963 के प्रावधान लागू होते हैं। ग्राम न्यायालय द्वारा विचारणीय अपराधों में दंड प्रक्रिया संहिता का अध्याय 36 लागू होता है। ग्राम न्यायालय द्वारा विचारणीय दावों में मियाद अधिनियम 1963 के प्रावधान लागू नहीं होते हैं, यानी कि लिमिटेशन एक्ट के। डी विलंब क्षमा करने के लिए ग्राम न्यायालय के समक्ष धारा पाँच मियाद अधिनियम का आवेदन पेश किया जा सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, ग्राम न्यायालय द्वारा विचारणीय दावों में मियाद अधिनियम 1963 के प्रावधान लागू नहीं होते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है।
माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण एवं कल्याण अधिनियम 2007। 101 माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण अधिनियम की सेक्शन सेवन के अनुसार अधिकरण का पीठासीन अधिकारी होगा। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, राज्य के उपखंड अधिकारी से अन्यून पंक्ति का अधिकारी, यानी कि जो उपखंड अधिकारी है, सब डिविजनल जो ऑफिसर है, उस पंक्ति का या उससे अपर पंक्ति का कोई अधिकारी जो होगा वह यहाँ पर पीठासीन अधिकारी होगा ट्रिब्यूनल का। 102 माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का अधिनियम 2007 के अनुसार अपीलीय अधिकरण के समक्ष अपील प्रस्तुत की जा सकेगी। अधिकरण द्वारा आदेश पारित किए जाने के दिनांक से 60 दिन के अंदर, 90 दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर या कोई मियाद नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है 102 का वह है ऑप्शन ए, 60 दिन के अंदर। माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम 2007 के अंतर्गत माता पिता की परिभाषा में सौतेला पिता या सौतेली माता ए शामिल है, शामिल नहीं है, सौतेली माता शामिल है किंतु सौतेली पिता, सौतेला पिता शामिल नहीं है, या डी सौतेली माता शामिल नहीं है किंतु सौतेला पिता शामिल है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए शामिल है। 104 माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण अधिनियम 2007 के अधीन कोई आदेश किए जाने के कितने दिनों के भीतर आदेशित रकम का संदाय करना आवश्यक है? ए 60 दिन, बी 90 दिन, सी 30 दिन या डी 45 दिन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी 30 दिन के अंदर। 105 सेक्शन 9 टू माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम के प्रावधान अनुसार अधिकतम कितनी राशि भरण पोषण भत्ते के रूप में दिलाई जा सकती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी दस हजार रुपये प्रति माह के रूप में। मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना 2015। 106 मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना पीड़ित प्रतिकर योजना के अंतर्गत पीड़ित प्रतिकर निधि बनेगी। ए राज्य द्वारा वार्षिक बजट में किया गया बजट आवंटन से, बी सीआरपीसी की सेक्शन 357 के अधीन अधिरोपित जुर्मानों की राशि की प्राप्ति से, सी अंतर्राष्ट्रीय या राष्ट्रीय पूर्त संस्थाओं, संगठनों तथा व्यक्तियों से प्राप्त दान तथा अभिदान से, या डी इनमें से सभी से। तो 106 का राइट आंसर है ऑप्शन डी इनमें से सभी से। 107 मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना 2015 के अंतर्गत गठित निधि का संचालन कौन करेगा? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी सदस्य सचिव या मध्य प्रदेश सदस्य सचिव मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, यानी कि जो राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण है उनके जो सदस्य सचिव हैं वह इसका संचालन करेंगे।
108 मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना 2015 के अंतर्गत कोई पीड़ित अथवा उसका आश्रित जो जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा उसके दावे के खारिज किए जाने से व्यथित हो, अपील प्रस्तुत कर सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, राज्य या राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के समक्ष। 109 मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना के अंतर्गत प्रतिकर के संवितरण का माध्यम होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आधार लिंक बैंक खाते में। अपराध पीड़ित की समग्र स्रोतों से वार्षिक आय पाँच लाख रुपए से अधिक होने पर प्रतिकर राशि देय है। ऑप्शन ए पच्चीस प्रतिशत, बी कोई राशि नहीं, सी संपूर्ण राशि या डी पचास प्रतिशत। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी फिफ्टी परसेंट, पचास प्रतिशत। विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 और संबंधित नियम एवं विनियम। 111 सिविल प्रक्रिया मध्यस्थता नियम 2006 के अंतर्गत कोई अधिवक्ता जिसे मीडिएटर पैनल के रूप में सम्मिलित करना है उसके विधिक व्यवसाय की अवधि होना चाहिए, यानी कि उसका जो एक्सपीरियंस है वह कितना होना चाहिए। तो इसमें बताया गया है ऑप्शन सी, यानी कि 15 इयर्स जो है उसके पास होना चाहिए विधि व्यवसाय का। 112 विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी यदि कोई मामला लोक अदालत में निराकृत होता है और उस उक्त प्रकरण में पूर्व से न्याय शुल्क अदा किया गया है तो ए संपूर्ण न्याय शुल्क वापिस होगा, आधा न्याय शुल्क वापिस होगा, एक चौथाई न्याय शुल्क वापिस होगा, न्याय शुल्क की कोई भी राशि वापिस नहीं होगी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए संपूर्ण न्याय शुल्क वापिस होगा। 113 विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम की सेक्शन 22 ए के अंतर्गत निम्न में से कौन लोक उपयोगी सेवा है? ए डाक, तार या टेलीफोन, बी सार्वजनिक मल वहन या स्वच्छता प्रणाली, सी अस्पताल या औषधालय सेवा, या डी इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर है इनमें से सभी। 114 विधिक सेवा प्राधिकरण की सेक्शन 22 बी संबंधित है। ए स्थायी लोक अदालत द्वारा मामलों का संज्ञान, बी स्थायी लोक अदालतों की स्थापना, सी स्थायी लोक अदालत की प्रक्रिया, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी स्थायी लोक अदालतों की स्थापना। 115 मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण नियम 1996 के नियम तीन के अनुसार राज्य प्राधिकरण में सदस्यों की संख्या इससे अधिक नहीं होगी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी 15 सदस्य से अधिक नहीं होंगी। 116 मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण का नियम 33 संबंधित है। ए विधिक सहायता प्राप्त व्यक्ति के कर्तव्य, बी जिला प्राधिकरण द्वारा विधिक सेवा का प्रत्याहरण, सी विधिक सेवा के लिए आवेदन, या डी आवेदनों का निपटारा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी जिला प्राधिकरण द्वारा विधिक सेवा का प्रत्याहरण।
117 सिविल प्रक्रिया मध्यस्थता नियम 2006 के अंतर्गत सामान्यतः मध्यस्थता पूर्ण करने की समय सीमा है। A 60 days, B 30 days, C 45, D 90 दिन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 60 दिन। 118 न्यायालय द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 357 ए की उपधारा 2 अथवा 3 में प्रतिकर की अनुशंसा को जिला विधिक सेवा प्राधिकरण डैश दिन के भीतर निपटाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन बी दो माह के भीतर निपटाएगा। 119 विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस के अंतर्गत लोक अदालतों को कैसे अपराधों के मामले में क्षेत्राधिकारिता नहीं होगी? ए अशमनीय, बी अशमनीय, सी अजमानती या डी असंज्ञेय अपराध। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी अशमनीय, जो नॉन कंपाउंडेबल होंगे उसके अंदर अधिकारिता नहीं होगी। 120 सर्वोच्च न्यायालय स्तर पर मीडिएशन संबंधी कौन सी समिति गठित है? Mediation committee, conciliation committee, mediation and conciliation committee या D mediation and conciliation project committee. तो इसका जो राइट आंसर है वह है option D mediation and conciliation project committee. 121 जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्य कौन से हैं? ए राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा प्रत्यायोजित कृत्य का प्लान पालन, राज्य प्राधिकरण के विनियमों द्वारा नियत कार्य, या सी जिला के जिले के भीतर लोक अदालतों का आयोजन करना, या डी इनमें से सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी इनमें से सभी। 122 राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के मुख्य संरक्षक होंगे। ए भारत के मुख्य न्यायाधिपति, बी उच्चतम न्यायालय के कोई न्यायमूर्ति, सी किसी भी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, या डी उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए भारत के मुख्य न्यायाधिपति। 123 तालुक विधि सेवा समिति के अध्यक्ष होंगे। ए जिला न्यायाधीश द्वारा नामित न्यायाधीश, बी उच्च न्यायालय द्वारा नामित न्यायाधीश, या सी तालुक में पदस्थ वरिष्ठतम न्यायिक अधिकारी, या डी राज्य सरकार द्वारा नामित न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी तालुक में पदस्थ वरिष्ठतम न्यायिक अधिकारी। 124 जिला स्तर पर लोक अदालत की पीठों का गठन किया जाता है संबंधित जिला के कलेक्टरों द्वारा, सचिव द्वारा कलेक्टर के अनुमोदन से, सचिव द्वारा जिला प्राधिकरण के अध्यक्ष के अनुमोदन से, या डी सचिव द्वारा राज्य प्राधिकरण के अनुमोदन से। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी सचिव द्वारा जिला प्राधिकरण के अध्यक्ष के अनुमोदन से। 125 मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के विनियम 16 एक के तहत तैयार किए जाने वाले अधिवक्ताओं की सूची में अधिवक्ता का नाम शामिल किए जाने के लिए कम से कम कितने वर्षों का विधि व्यवसाय किया जाना आवश्यक है? इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन सी पाँच वर्ष का जो विधि व्यवसाय है वो किया जाना आवश्यक है।
126 मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा अधिनियम प्राधिकरण विनियमन के विनियम 14 के आलोक में किन मामलों में विधिक सेवा उपलब्ध नहीं कराई जाएगी? मानहानि की कार्रवाई, स्वत्व संबंधी वाद, बंटवारे का वाद या व्यादेश संबंधी वाद। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, मानहानि की कार्रवाई में जो है विधिक सेवा उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। एक सौ सत्ताईस विधिक साक्षरता शिविर स्कीम 1999 के तहत साक्षरता दल के गठन के लिए किसके अनुमोदन की आवश्यकता है? ए, मुख्य संरक्षक राज्य विधि सेवा प्राधिकरण, बी, कार्यपालक अध्यक्ष राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, सी, अध्यक्ष उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति या डी, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, कार्यपालक अध्यक्ष राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण। एक सौ अट्ठाईस राष्ट्रीय विधि सेवा प्राधिकरण विधिक सहायता क्लिनिक विनियम 2011 के तहत विधिक सहायता केंद्र का आशय है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा स्थापित विधिक सहायता केंद्र, जहां ग्रामीणों को मूलभूत विधिक सेवाओं की सुविधा अभिभाषकों की मदद से उपलब्ध कराई जाती है। एक सौ उनतीस विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 की किस धारा के तहत योग्य व्यक्ति को विधिक सहायता देने का प्रावधान है? Option A section 14, section 15, section 12 या सेक्शन 16। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सेक्शन 12। विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 की सेक्शन 7 संबंधित है। ए राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण का गठन, बी राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण का गठन, सी जिला विधिक सेवा प्राधिकरण का गठन या डी राज्य प्राधिकरण के कृत्य। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी राज्य विधि प्राधिकरण के कृत्य। एक सौ इकतीस राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण नियम उन्नीस सौ छियानवे के अंतर्गत राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष की पदावधि होगी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत जो है वह कार्य करेगा। 132 विधिक साक्षरता शिविर योजना 1999 की पैरा फोर संबंधित है। 132 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए क्षेत्र की पहचान से। 133 स्थायी लोक अदालत का अध्यक्ष कौन होगा? इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी वह व्यक्ति जिला न्यायाधीश अथवा अपर जिला न्यायाधीश हो या रहा हो, यानी कि जो स्थायी अध्यक्ष होगा लोक अदालत का वह कौन, या तो वह जिला न्यायाधीश हो या जिला न्यायाधीश रहा हो। 134 मध्य प्रदेश अपराध पीड़ित प्रतिकर योजना 2015 में सामूहिक बलात्कार की क्षति के लिए प्रतिकर राशि की अधिकतम सीमा है। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी तीन लाख रुपए।
135 लोक अदालत का आयोजन किया जा सकता है केवल बंद शनिवार को, केवल रविवार को, केवल अवकाश के दिनों में, अवकाश वाले शनिवार रविवार, अन्य अवकाश के दिनों में। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, अवकाश वाले शनिवार रविवार व अन्य अवकाश के दिनों में। 136 सिविल प्रक्रिया मीडिएशन नियम 2006 के अनुसार किस कारण से किसी मीडिएटर को मीडिएटर्स पैनल से विलोपित किया जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, मीडिएटर के दिवालिया घोषित होने पर यानी कि इंसॉल्वेंट घोषित होने पर उसे हटाया जा सकता है। 137 सेटलमेंट एग्रीमेंट मीडिएटर से प्राप्त होने के कितने दिवस के भीतर न्यायालय सेटलमेंट लेख करने हेतु तिथि नियत कर पक्षकारों को नोटिस करेगी? तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन है सात दिन के भीतर। एक सौ अड़तीस मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण नियम उन्नीस सौ छियानवे के नियम चौदह के तहत कौन जिला प्राधिकरण का पदेन सदस्य नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, जिला विधिक सहायता अधिकारी जो है वह उसका पदेन सदस्य नहीं है। 139 मध्य प्रदेश विधिक सेवा प्राधिकरण 1996 के नियम 25 के तहत कौन सी विधिक सेवा स्पष्ट रूप से नहीं दी जा सकती? ए, गवाहों का खर्चा, आदेशी का फीस, विधिक कार्यवाहियों से संबंधित दस्तावेजों का अनुवाद का व्यय या डी, सहायक का व्यय। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, सहायक का व्यय। 140 उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति के साक्षरता दल के सदस्यों की पदावधि होगी। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, यानी कि दो वर्ष जो है उनकी पदावधि होगी। तो यह था दोस्तों इसका लॉ वाला पार्ट। अब जो इसका जीएस, इंग्लिश और कंप्यूटर से रिलेटेड वाला जो पार्ट है उसके जो क्वेश्चन है तो वह आप जो है इस जो ये पेपर है इसका जो पीडीएफ फाइल है वह हम हमारे Telegram चैनल पर पोस्ट कर देंगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड अगर कोई भी किसी भी जो प्रश्न में अगर आपको कोई डाउट है, कोई ट्रांसलेशन नहीं हो पा रहा है, तो आप हमसे उसके बारे में पूछ सकते हैं और Telegram चैनल से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram चैनल की जो लिंक है वह इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। Thank you for watching.